नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजिंक्य, आप सभी का स्वागत करता हूं truck talks के इस नए एपिसोड में। जी हां, टाइटल में और थंबनेल में आपने सही सुना कि आने वाले कुछ समय में महिंद्रा अपना एक नया पिकअप या फिर कह लीजिए कि एक स्मॉल कमर्शियल व्हीकल Segment की एक गाड़ी लॉन्च करने जा रहा है। अगर आप नासिक से बिलोंग करते हो तो आपको मालूम ही होगा कि रास्ते पर यह गाड़ी की टेस्टिंग जोरों शोरों से हो रही है। हालांकि पिछले वीक ही जब मैं मेरे काम से नासिक के डिंडोरी इलाके में गया था तब मेरे गाड़ी के बिल्कुल सामने ये टेस्ट व्हीकल चल रहा था, लेकिन मैं ड्राइविंग कर रहा था जिसकी वजह से मैं इसका फोटो या वीडियो नहीं ले पाया। दोस्तों, कुछ देर आगे चलने के बाद मैंने पाया कि ये तो एक महिंद्रा का गाड़ी है जिसे रोड पर टेस्ट किया जा रहा है और इस गाड़ी को एस सी वी यानी कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स और पिकअप के Segment में यानी कि महिंद्रा की जो सुप्रो आती है जो कि नौ सौ के जी के पेलोड कैपेसिटी की गाड़ी है और महिंद्रा की जो बोलेरो पिकअप गाड़ी है, इन दोनों के बीच में महिंद्रा आगे आने वाले समय में इस प्रोडक्ट को लॉन्च करने जा रहा है। आज के हमारे इस वीडियो में हम इस प्रोडक्ट को एक कोड नेम देंगे जो है मिस्टर एक्स। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो आखिर ये मिस्टर एक्स दिखने में कैसा है? दोस्तों, मिस्टर एक्स दिखने में अन्य एससीवीज यानी कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स जैसा ही है। हालांकि इसमें बोलेरो पिकअप जैसा लंबा बोनेट तो नहीं है, लेकिन इसको अन्य एससीवीज की तरह ही डिजाइन किया गया है और ये गाड़ी महिंद्रा सुप्रो और महिंद्रा बोलेरो के बीच में आने वाली है। यानी कि आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसका जो पेलोड Segment होने वाला है वो केटर करेगा थाउजेंड केजी से लेकर मैं गेस कर रहा हूँ कि वन पॉइंट फाइव या वन पॉइंट सेवन टन तक। यानी कि आसान भाषा में ये जो महिंद्रा का मिस्टर एक्स है ये सीधा कॉम्पीट करेगा अशोक लेलैंड की bada dost और टाटा मोटर्स की इंट्रा स्मार्ट पिकअप सीरीज को। अगर आपको याद होगा तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि ये जो एस सी वी यानी कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स का Segment है काफ़ी कॉम्पिटिटिव हो चुका है। इसमें भी कई सारे फीचर्स कंपनीज देने लग गई है, तो ग्राहकों की ओ ई एम्स के प्रति जो एक्सपेक्टेशंस है किसी भी प्रोडक्ट की हो वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। जैसे कि आपको पता है कि टाटा मोटर्स ने जब इंट्रा सीरीज को लॉन्च किया था तो उसमें काफ़ी सारे इंडस्ट्री फर्स्ट फीचर्स दिए थे, जैसे कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल Segment में ए सी यानी कि air conditioning, music system, electronic power assisted, electric power assisted steering, ऐसे कई सारे कंफर्ट ओरिएंटेड फीचर्स दिए गए थे। क्योंकि दोस्तों ये जो एस सी वी जो Segment है इसमें अब ऐसा हो चुका है कि बहुत सारे ड्राइवर कम ओनर्स यानी कि जो मालिक है वो खुद गाड़ी को चलाते हैं, जिसकी वजह से वो कंफर्ट की ओर ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो ओ ई एम्स ने भी अब कंफर्ट की ओर ज़्यादा ध्यान देते हुए ऐसे प्रोडक्ट्स लॉन्च करना शुरू कर दिया है। दोस्तों अब बात करते हैं मिस्टर एक्स की, तो इसमें एक्सपेक्टेड इंजन कौन सा होगा ये आप हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या इसमें महिंद्रा का वही रिफाइंड और भरोसेमंद टू पॉइंट फाइव लीटर का इंजन होगा जो अभी महिंद्रा बोलेरो में काम कर रहा है, या फिर महिंद्रा इसमें नया इंजीनियरिंग करके कुछ नया इंजन ला रहा है, इसके बारे में हमें नहीं पता। लेकिन दोस्तों जो एक्चुअल गाड़ी मैंने रोड पर टेस्ट हुए देखी थी त्र्यंबकेश्वर नासिक में, उसके डायमेंशंस भी काफ़ी तगड़े थे, रोड प्रेजेंस भी काफ़ी अच्छा था। हालांकि वो कैमोफ्लेज थी तो मैं ज़्यादा उसमें कुछ देख नहीं पाया, लेकिन काफ़ी तगड़ी गाड़ी महिंद्रा की ओर से बनाई गई है। अब ये लॉन्च कब होगी हमें नहीं पता, लेकिन मेरे भी इस गाड़ी से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है दोस्तों। जैसे कि आपको पता होगा कि महिंद्रा एस सी वी यानी कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स के इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा टाइम से है। अब फिलहाल इनके पोर्टफोलियो में एक टन के नीचे वाले Segment में महिंद्रा की Supro Profit truck mini, Profit truck maxi, Mahindra Jeeto strong जो कि पेट्रोल, डीजल और सी एन जी तीनों फ्यूल ऑप्शंस में आती है। साथ ही में सुप्रो में भी अब डीजल के साथ साथ सी एन जी और बाईफ्यूल ऑप्शन भी कंपनी ने दिया है। और उसी के साथ साथ जो बड़ा Segment है यानी कि पिकअप्स का Segment है, उसमें बोलेरो मैक्स सिटी और बोलेरो मैक्स एच डी, ये जो बारह सौ के जी से लेकर दो टन तक के Segment की जो पिकअप्स है वो सारी अवेलेबल है। तो इसके बीच वाला जो Segment है दोस्तों, जहां पर अशोक लैंड और टाटा मोटर्स काफी ज्यादा बढ़िया तरीके से परफॉर्म कर रही है, उस Segment में महिंद्रा के पास कोई प्रोडक्ट नहीं था। तो ये जो नया मिस्टर एक्स आ रहा है वो उस Segment में महिंद्रा का जो एक गैप है वो पूरी तरह से फुलफिल कर देगा। और आशा करते हैं कि ये प्रोडक्ट महिंद्रा की ओर से जो मिस्टर एक्स है जल्द से जल्द लॉन्च होना चाहिए दोस्तों। स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इंजन के बारे में मैंने आपको वीडियो में पहले ही बता दिया है। उसी के साथ साथ ये जो एस सी वीज और पिकअप के बीच वाला Segment होता है, इसमें कई सारे स्पेसिफिकेशन स्टैंडर्ड होते हैं, जैसे कि नौ से दस फीट लंबा डाला, जिसके बदौलत ग्राहकों को लोडिंग कैपेसिटी अच्छी मिलती है। साथ ही में चौदह से पंद्रह इंच के wheels, air conditioned interiors, adjustable steering wheel and seats, comfortable driving position, music system, air condition जैसे कई सारे फीचर्स अभी Segment में स्टैंडर्ड हो चुके हैं दोस्तों। तो ये सारे फीचर्स हम इस महिंद्रा के मिस्टर एक्स में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बात करें फ्यूल ऑप्शंस की तो इसमें भी महिंद्रा के पास काफ़ी ज़्यादा चांस है डीजल के साथ साथ सी एन जी व्हीकल को भी लॉन्च करने का। जैसे कि आपको पता है कि अशोक लेलैंड की bada dost सीरीज़ में फिलहाल के टाइम पे सिर्फ डीजल व्हीकल जो है वो अवेलेबल है across thousand K G to one point nine ton यानी कि one nine zero zero K Gs के Segment पे। वहीं पर बात करें टाटा मोटर्स के इंट्रा सीरीज की तो इंट्रा रेंज आपको थाउजेंड केजीज यानी कि एक टन से लेके सत्रह सौ केजीज यानी कि वन पॉइंट सेवन टन के Segment में अवेलेबल है, जिसमें डीजल के साथ साथ बाईफ्यूल ऑप्शन यानी कि petrol plus C N G variant भी वन पॉइंट टू टन में कंपनी की ओर से दिया गया है। तो एक्सपेक्ट करते हैं कि महिंद्रा भी इस नए मिस्टर एक्स को डीजल के साथ साथ सी एन जी वेरिएंट में भी लॉन्च करे, ताकि ग्राहकों को उनके एप्लीकेशन, उनके नीड और उनके लोकेलिटी के हिसाब से परफेक्ट वेरिएंट चुनने में आसानी हो। इस मिस्टर एक्स से मुझे तो बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस है और अब देखते हैं कि महिंद्रा इसे कब तक लॉन्च करता है। आशा करते हैं कि ये मार्केट में जल्द से जल्द लॉन्च हो जाए और लोगों को एक नया प्रोडक्ट महसूस करने का और एक नया प्रोडक्ट एक्सपीरियंस करने का मौका मिले। वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट को देखने के लिए truck talks को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए truck talks. Bye bye, take care, जय हिंद।